Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं kabaddi की रूल्स, मेजरमेंट्स, अंतर्राष्ट्रीय संगठन और राष्ट्रीय संगठन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आई हूँ। वीडियो को पूरा देखिएगा, एक भी क्वेश्चन मिस मत कीजिएगा दोस्तों। जैसा कि डेली बेसिस में मैं एमसीक्यूज का रिवीजन आपको करा रही हूँ, तो डेली बेसिस में मेरे चैनल से जुड़े रहिए और अपनी सफलता को जरूर अचीव कीजिए दोस्तों। ये हमारी दुआएं हैं आप सबको। एंड दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग कराई जाती हैं और सभी वीडियो थियोरेटिकल टॉपिक पूरा हो चुका है। हंड्रेड से ज़्यादा videos previous year MCQs question के भी कराए गए हैं। एंड दोस्तों, चैप्टर वाइज एमसीक्यूज का प्रैक्टिस भी कराया गया है। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों कि kabaddi खेल का जन्मदाता कौन सा देश है? तो जैसा कि दोस्तों आप सबको पता है, kabaddi खेल का जन्मदाता है भारत। कहाँ पे जन्म हुआ? भारत में। नेक्स्ट है, kabaddi को और किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों kabaddi को ऑप्शन है गुंडू, हुडुडू, डोंडो। तो यहाँ उपरोक्त सभी आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। जैसा कि दोस्तों kabaddi को महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात में हुतुतु बोला जाता है। तमिलनाडु और मैसूर में इसको चुड्डू गुड्डू बोला जाता है। एंड केरल में इसको वांचकता बोला जाता है। बांग्लादेश में इसको हेडुडू बोला जाता है और उत्तर भारत में kabaddi. एंड दोस्तों कुछ पड़ोसी देशों में इसको अलग अलग नामों से पुकारा जाता है, जैसे कि बांग्लादेश में इसको हुतुतु, श्रीलंका में गुडू, इंडोनेशिया में चब, नेपाल में डोडो, पाकिस्तान में kabaddi और मालदीव में भावतिक नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया दोस्तों कि kabaddi को चब नाम से किस देश में जाना जाता है? तो इंडोनेशिया में kabaddi को चब बोला जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, भारतीय kabaddi संघ की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना 1950 में हुआ और इसका हेडक्वार्टर है यानी मुख्यालय कलकत्ता। और इसके प्रथम अध्यक्ष एस के गोडवाले और वर्तमान अध्यक्ष सुरेंद्र पहल हैं। नेक्स्ट है, भारत में kabaddi की प्रथम प्रतियोगिता कब आयोजित की गई? तो भारत में kabaddi की प्रथम प्रतियोगिता कब आयोजित की गई? 1918 सतारा महाराष्ट्र में।
कब? 1918 में आयोजित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में kabaddi की प्रथम प्रतियोगिता कहाँ आयोजित की गई? तो कहाँ आयोजित की गई दोस्तों? सतारा, महाराष्ट्र में। कब? 1918 में। नेक्स्ट है, विश्व में kabaddi की प्रथम प्रतियोगिता कब आयोजित की गई? तो यह आयोजित किया गया उन्नीस सौ सत्तासी में। विश्व में kabaddi की प्रथम प्रतियोगिता उन्नीस सौ सत्तासी में आयोजित किया गया और भारत की प्रथम प्रतियोगिता 1918 में। नेक्स्ट है, विश्व में kabaddi की प्रथम प्रतियोगिता अंतरराष्ट्रीय, प्रथम अंतरराष्ट्रीय प्रतियोगिता कहां पर आयोजित हुई? तो यह आपका आयोजित हुआ कलकत्ता में। कहां पे? कलकत्ता में। नेक्स्ट है, भारतीय kabaddi संघ के प्रथम अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? तो ये प्रथम अध्यक्ष थे भारतीय kabaddi संघ के एच के गौड वाले। कौन थे? एच के गौड वाले। नेक्स्ट है, kabaddi को एशियाई खेलों में कब शामिल किया गया? तो इसको एशियाई खेलों में 1990 बीजिंग चीन में शामिल किया गया। नेक्स्ट है, kabaddi में अर्जुन पुरस्कार कब दिया गया दोस्तों? तो यह अर्जुन पुरस्कार 1972 में दिया गया। नेक्स्ट है, kabaddi में प्रथम अर्जुन पुरस्कार किस खिलाड़ी को दिया गया? तो यह सदानंद महादेव शेट्टी को 1972 में दिया गया। नेक्स्ट है, kabaddi में प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार किस वर्ष दिया गया? तो 2002 में दिया गया। नेक्स्ट है, kabaddi में प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार किसको दिया गया था दोस्तों? तो ईश्वर प्रसाद राव को दिया गया था 2002 में। नेक्स्ट है, kabaddi में पुरुषों की राष्ट्रीय प्रतियोगिता कब से आयोजित की जाने लगी है? तो कब से आयोजित की जाने लगी है? तो उन्नीस सौ बावन में राष्ट्रीय प्रतियोगिता। नेक्स्ट है, kabaddi में महिलाओं की राष्ट्रीय प्रतियोगिता कब से आयोजित की जाने लगी है? 1955 में। नेक्स्ट है, kabaddi में लड़कों के लिए स्कूल नेशनल प्रतियोगिता कब से आयोजित की जाने लगी? तो लड़कों के लिए kabaddi में स्कूल नेशनल प्रतियोगिता कब आयोजित की जाती, कब से आयोजित की जा रही है? तो उन्नीस सौ बासठ से। नेक्स्ट है दोस्तों, पुरुषों के लिए kabaddi के मैदान की लंबाई कितनी होती है?
तो तेरह मीटर।
नेक्स्ट है, महिलाओं के लिए kabaddi के मैदान की चौड़ाई कितनी होती है? तो kabaddi के मैदान की चौड़ाई महिलाओं के लिए कितना होता है? आठ मीटर। कितना होता है? आठ मीटर। जैसा कि दोस्तों पुरुषों और महिलाओं के लिए, पुरुषों के लिए kabaddi की जो मैदान की लंबाई चौड़ाई दोनों होता है तेरह गुणे दस मीटर का होता है पुरुषों के लिए, और महिलाओं के लिए बारह गुणे आठ मीटर का, या कभी ग्यारह गुणे आठ मीटर भी होता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि kabaddi खेल में कुल कितने खिलाड़ी होते हैं? तो kabaddi खेल में कुल 12 खिलाड़ी होते हैं। नेक्स्ट है, kabaddi खेल में कितने खिलाड़ी खेलते हैं मैदान में? तो सात खिलाड़ी मैदान में खेलते हैं, यानी कुल 12 खिलाड़ी होते हैं, सात खिलाड़ी मैदान में खेलते हैं और पांच खिलाड़ी स्थानापन्न होते हैं। नेक्स्ट है, खिलाड़ी में लॉबी की चौड़ाई कितनी होती है दोस्तों? तो एक मीटर होता है लॉबी की चौड़ाई। नेक्स्ट है, kabaddi में मध्य लाइन से बक लाइन की दूरी कितनी होती है? तो तीन दशमलव सात पांच मीटर होता है। नेक्स्ट है, kabaddi में मध्य लाइन से बोनस लाइन की दूरी कितनी होती है? तो मध्य लाइन से बोनस लाइन की दूरी चार दशमलव सात पांच मीटर होता है। वहीं पे आपका पूछ देगा कि बक लाइन से बोनस लाइन की दूरी कितना होगा, तो एक मीटर। नेक्स्ट है, kabaddi में एंड लाइन से बोनस लाइन की दूरी कितनी होती है? तो kabaddi में एंड लाइन से बोनस लाइन की दूरी एक दशमलव सात पांच मीटर होता है। नेक्स्ट है, kabaddi खेल में सीटिंग ब्लॉक की चौड़ाई कितनी होती है? तो जो सीटिंग ब्लॉक होता है उसकी चौड़ाई एक मीटर होती है। नेक्स्ट है, kabaddi खेल में सीटिंग ब्लॉक की लंबाई कितनी होती है? तो सीटिंग ब्लॉक जो होता है आठ मीटर होता है। यानी कि दोस्तों जो kabaddi खेल की सीटिंग ब्लॉक होता है वो पुरुषों के लिए आठ गुणे एक मीटर का होता है और महिलाओं के लिए छह गुणे एक मीटर का होता है। नेक्स्ट है दोस्तों, kabaddi खेल में लाइन की मोटाई कितनी होती है? तो इसमें पांच सेंटीमीटर लाइन की मोटाई होती है। नेक्स्ट है, kabaddi खेल में कितने खिलाड़ी रिजर्व होते हैं? तो इसमें पांच खिलाड़ी रिजर्व होते हैं और सात खेलते हैं, सात पांच बारह, यानी कुल बारह खिलाड़ी होते हैं। खेलने वाले सात, रिजर्व खिलाड़ी स्थानापन्न पांच। नेक्स्ट है, kabaddi खेल में जब खिलाड़ी विपक्षी टीम के क्षेत्र में जाता है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे रेडर बोला जाता है। नेक्स्ट है, kabaddi खेल में जब रेडर रेड डालने, डालते वक्त बोनस लाइन को पूर्ण रूप से पार कर लेता है तो उसे बोनस के रूप में कितने पॉइंट मिलते हैं? तो उसको बोनस के रूप में एक पॉइंट मिलता है। नेक्स्ट है दोस्तों, kabaddi खेल में जब विपरीत खेल के आखिरी खिलाड़ी को रेडर आउट करता है तो वहां क्या मिलता है? तो वहां पे दो अंक का लोना मिलता है दोस्तों। वहां क्या मिलता है? लोना मिलता है। नेक्स्ट, kabaddi खेल में विश्व कप का आयोजन कब से किया जाने लगा? तो कब से किया जा रहा है विश्व कप का आयोजन kabaddi में? 2004 से, वो भी मुंबई में हुआ था, जिसमें भारत ईरान को हराकर पहली बार वर्ल्ड कप जीता था।
kabaddi का संचालन कौन करता है? तो भारत में kabaddi का संचालन ए के एफ आई करता है, यानी कि ए के एफ आई यानी amateur kabaddi federation of India. Next है दोस्तों, ए के एफ आई का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म है amateur kabaddi federation of India की स्थापना 1973 में हुआ था। नेक्स्ट है, kabaddi खेल में मैच की अवधि कितनी होती है? तो kabaddi खेल में मैच की अवधि 40 मिनट की होती है, 20-20 मिनट के दो पारियां होती हैं और मध्यांतर 5 मिनट का होता है। नेक्स्ट है, पुरुषों के लिए kabaddi के मैदान की माप क्या होती है? तो पुरुषों के लिए तेरह गुणे दस मीटर होता है। नेक्स्ट है, महिलाओं के लिए kabaddi के मैदान की माप क्या होती है? तो महिलाओं के लिए होता है बारह गुणे आठ मीटर का। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। ये था आपके kabaddi के मेजरमेंट्स, रूल्स एंड संगठनों के बारे में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और बने रहिए मेरे चैनल पे डेली बेसिस पे। एंड फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।